ऐसा प्रदेश जहां रगरग में राजनीती की बात होती है बिहार यानि वो प्रदेश जो दुनिया में घ्यान और दर्शन के केंद्र के रूप में विख्यात रहा है लेकिन आज कल बिहार किसी और वज़े से भी चर्चा में है और वो है बिहार के पुल क्योंकि बिहार गि यहां जो पूल गिरा है वो एक अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट का हिस्सा था और इसे तक्रिबन दो करोड रुपे की लागत से बनाया जा रहा था तक्रिबन पचास फीट लंबा ये पूल अगर सही सलामत रहता और वक्त पर बनकर कंप्लीट हो जाता तो मोतिहारी के चैनपूर स्टेशन तक लोगों की पहुंच आसान होती लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि अब ये पुल वरतमान का दर्शन करने से पहले ही भूद पुर्व हो चुका है लेकिन ये सिर्फ एक लौता मामला नहीं है इससे पहले 18 जून को बिहार के अरड़िया और 22 जून को सिवान में भी पुल ढहे चुके हैं और उनकी तस्वीरे आपकी स्क्रीन पर है सिवान की तस्वीरे तो खासकर हैरान करती है क्योंकि यहां जो पुल बना वो बिना बारश शेयर दूफान के ही तारश के पत्तों की तरह धेर हो गया हाला कि प्रशास्त ने इसे इसको लेकर के तर्ग दिया कि जिस नहर पर पुल बना था उसमें अचानक जादा पानी छोड़ दिया गया और पुल उसे बरदाश्त नहीं कर पाया लेहाजा वो ढहे गया इससे पहले मंगलवार को अरडिया में भी 180 मीटर लंबा पुल धड़ाम से गिर गया और इसी के साथ सरकार के तक्रिबन 12 करोड रुपे भी पानी में डूब गया लेकिन बिहार में पुलों के ढहने या बह जाने का ये कोई पहला मामला नहीं है ऐसी कई नजीर है जो बताती है कि बिहार के पुल चाइनीज सामान की तरह होते जा रहे है चार जून 2023 को खगड़िया में गंगा पुल 19 20 मार्च 2023 सारण में कमजोर पुल 19 फर्फररी 2023 बेह्टा सरमेरा फूर लेन पुल 16 जनवरी 2023 दरमंगा में लोहेका पुल ठै गया जुलाई 2022 कटेहार में निर्मानधीन पुल गिर गया 18 अवेबर 2022 नालंदा में निर्मानधीन पुल गिरा 9 जून 2022 सहरसा में पुल गिरा 30 एप्रिल 2022 भागलपुर और खगड़िया में बना हुआ पुल तूट गया लेकिन अब सवाल ये है कि आखिर बिहार के पुल सिस्टम की नियत के तरह इतने कच्चे क्यों है क्या बिहार में इंजिनिरिंग में कोई खामी है या फिर सिस्टम की नियत में है एक रिपॉर्ट आपको देखाते है जरा सोचे किसे पुल को बनाने में कितना वक्त, कितनी महलर और आम जनता यानि कि आपका कितना पैसा लगता है किसे पुल को बनाने यानि कि प्रोजेक्ट को अप्रूवल मिलने में कितना समय लगता है और जब पुल बनता है तो आपको कितनी खुशी मिलती है ये सोच कर कि आपके जिन्दगी एक पुल बनने से आसान हो जाएगी आपके रोजमर्रा के कामों के लिए आपको जद्दो जहत नहीं करनी पड़ेगी और आपका समय बचेगा लेकिन जब वही पुल कुछी सैकिंड में जमी दोज होता है तो हाथ लगती है सिर्फ और सिर्फ निराशा और खड़े हो जाते हैं कई सवार बिहार में पिछले कुछ दिनों से पुल गिरने का सिलसला थमने का नाम नहीं ले रहा है अब अररिया और सिवान के बाद मोतिहारी में पुल गिरने का मामला सामने आया घटना जिले के एक घोड़ा सेहन प्रखंट की है जहां निर्माना धिन पुल ध्वस्त हो गया लगवग डेड़ करोड की लागत से पुल बन रहा था पुल की धलाई के बाद ही द्वस्त हो गया इस घटना के बाद से सवाल उखने लगे कि आखिर कैसे एक महीने के अंदर तीन पुल गिर गये है दिरसल पुल की धलाई शनिवार को ही हुई थी जो रात में ही अचानक भरबरा कर गिर गया इसके पहले शनिवार को सीवान जिला के महराजगन अनुमंडल के पटेडा और गरॉली गाउं के बीच का पुल अचानक तोट गया जिससे दोनों गाउं का आवगमन पूरी तरह से ठप हो गया इस पुल के तूटने से इलाके के लोग काफी परेशान हो गये त्यूकि ये पुल दोनों गाउं के बीच का मुर्ख्य संपर्क सादन था ग्रामीडों का कहना है कि गंडक विभाग ने नहर की सफाई कराई और नहर की मिट्टी काट कर नहर के बांध पर फेकी गई थी जिस वज़ा से पुल का पिलर काफी कमसोर हो गया था और पुल टोट गया ग्रामीनों ने ये भी आरूप लगाया कि नहर की सफाय के दौरान विभाग ने सुरक्षा मानकों का पालन नहीं किया पुल के पिलर पर अत्रिक्ट भार पड़ गया और ये हाथसा हो गया बात अररिया के करे तो यहाँ पर भी 18 जून को एक पुल गिर गया था बकरा नदी पर बन रहे पुल का तीन पाया अचानक से गिर गया करीब 12 करूर की लागत से बन रहे पुल के गिर जाने के बाद इस्ताने विधायक ने काम में आन्यमित्ता का आरूप लगाया उन्होंने पूरे मामडे में भिष्ट चार के आरूप भी लगाये तो वहीं अरल्या में निर्माना धिन पुल गिरने से इस्ताने लोगों में काफी आक्रोश है खैर ये कोई पहली दूसरी या तीसरी दफा नहीं है जब बिहार में पुल धराशाही हुआ हो बिहार में तो पुल बनना और गिरना अब आम सी बात हो गई है जब कोई पुल गिरता है तो सोचल मीडिया पर उसका वीडियो जरूर वारिल हो जाता है लोगों का गुसा भी फूटता है लेकिन होता कुछ भी नहीं क्योंकि अगर कुछ आक्शन लिया जाता तो शायद भे कुछ दिनों बाद फुल गिरने का कोई नया वीडियो सामने नहीं आता वीरो रिपोर्ट भारत 24